नमस्कार। आज थोड़ा कंस्ट्रक्शन वर्क के ऊपर चर्चा करेंगे। देखेंगे कि कंस्ट्रक्शन वर्क में कौन सा कौन सा खतरा मौजूद रहता है और इन खतरों से बचने के लिए हमको कौन सा कौन सा सेफ्टी प्रिकॉशन और सेफ्टी गाइडलाइंस फॉलो करना चाहिए, कौन सा कौन सा सेफ्टी प्रोसीजर को अपनाना चाहिए ताकि हम सेफली काम कर सकते हैं। जैसे घर से आए हैं वैसे ही घर पे रिटर्न जा सकते हैं बिना नुकसान पहुंचाते हुए। तो देखेंगे कि इसमें कौन सा कौन सा ऐसा basic safety रूल्स है जो हमको फॉलो करना बहुत ज़रूरी है और उसको हम फॉलो करते हैं तो हमारा बिना नुकसान किए हुए हम इधर काम करके आराम से लौट सकते हैं। तो इसके ऊपर डिटेल्स चर्चा करेंगे तो देखेंगे कि पहले जो यहाँ पे काम कर रहे हैं हम, उसके लिए पहले हमारा PPEs बहुत इंपॉर्टेंट है, मुख्य है। हम कोई भी काम करने से पहले हमारा जो PPEs है, PPEs को पहन लेना चाहिए और बिना पीपी में किए हुए कोई भी काम वो खतरा का निशानी है। तो यहाँ पे अलग-अलग काम है, अलग-अलग काम के लिए अलग-अलग जो PPEs रखा गया है और PPEs है उसको पहले पहन पहनने के बाद ही हम जो भी काम करना है उसको करेंगे। और इसमें जैसे कि कोई PPEs हम पहन रहे, PPEs मतलब पर्सनल प्रोटेक्टिव Equipment जो आप आप लोग पहनते हैं, हम लोग पहनते हैं, ये जैसे कि सेफ्टी हेलमेट हो गया, सेफ्टी शूज हो गया, ये पहनने से पहले एक बार ज़रूर चेक कर लेंगे कि इसमें कोई डैमेज तो नहीं है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, सेफ्टी शू कटा फिटा ना हो और हेलमेट पे प्रॉपरली चेन स्ट्रिप वगैरह हो। बिना चेन स्ट्रिप वाला हेलमेट नहीं यूज करेंगे, जिसमें प्रॉपरली चेन स्ट्रिप हो और शू सही कंडीशन में हो, इसको पहनेंगे। उसके बाद जो और जो भी वेल्डिंग के लिए, ग्राइंडिंग के लिए और यहाँ पे और भी जो अलग-अलग काम कर रहे हैं आप लोग, उसके रिलेटेड जो भी PPEs है, पर्सनल प्रोटेक्टिव Equipment है, उसको ज़रूर पहनना चाहिए। उसके बाद अपना साइड को सही से रखेंगे, नीट एंड क्लीन रखेंगे। उसके बाद इसमें जो भी अपना साइट पे काम चल रहा है उसमें जो भी साइन बोर्ड है उसका प्रोसीजर को फॉलो करेंगे। और ऐसा कोई जगह में हम ना का, काम नहीं करेंगे जिसमें अनसेफ एरिया हो, अनसेफ कंडीशन में हो, वो एरिया से दूरी बना के रखेंगे। और हमारे जो साइट इंचार्ज होंगे, सुपरवाइजर होंगे, उनको हम बताएंगे कि ये एरिया सही नहीं है, तो एरिया सही करने के बाद जो भी प्रॉब्लम रहेगा उसको सही करने के बाद वहाँ पे काम करना है। और इसमें जो भी Equipment वगैरह हम यूज कर रहे हैं, टूल्स टेकल यूज कर रहे हैं, वो सही कंडीशन में होना चाहिए, है ना, उसका कोई डैमेज ना हो। और यहाँ पे जो हम काम कर रहे हैं, हम खुद को भी कभी रिस्क में नहीं डालना चाहिए और हमारा जो साथी कर्मचारी हैं, हमारा जो दोस्त लोग हैं, वो कभी नुकसान में नुकसान उनको पहुँचे या कोई ऐसा रिस्क जगह हो वहाँ पे उनको नहीं डालना है, ठीक है। तो और ऐसा अगर कोई काम कर रहे हैं हम, उसमें अगर कुछ हमको डाउट रहता है, हम पूछना चाहते तो जो बेसिकली ज़रूर पूछ लेना चाहिए, मतलब कुछ काम के बारे में हो या कुछ और साइट के बारे में कुछ जानकारी जान, लेना चाहते हैं तो ज़रूर जानकारी लेने के बाद ही काम करना है। तो इसमें काफ़ी सारा खतरा है, ये अगर थोड़ा थोड़ा रूल्स रेगुलेशन को हम फॉलो करेंगे तो काफ़ी सारा जो यहाँ पे खतरा है, जो नुकसान पहुँचने वाला है, वो हमसे दूरी बनाए के रहेगा, है ना।
तो और देखेंगे कि इसमें ये basic safety रूल्स हो गया और इसमें देखेंगे कि अपना जो साइट्स है उसमें नॉर्मली कौन सा कौन सा खतरा हमको आ, मतलब सामना करना पड़ता है, हम फेस करते हैं, उसके ऊपर थोड़ा चर्चा करेंगे। जैसे कि हम कभी भी हाइट पे काम कर रहे हैं तो अगर अनसेफ कंडीशन में हम हाइट पे काम करेंगे वहाँ पे गिरने का खतरा रहता है। और हम जो टूल्स टेकल्स हो गया, क्या हमारा जो lifting Equipment हो गया और जहाँ हम लिफ्टिंग कर रहे हैं, सामान वगैरह एक जगह से दूसरा जगह ले रहे हैं, अगर वो हम अनसेफ कंडीशन में करेंगे तो वहाँ पे भी नुकसान उठाना पड़ सकता है। और कोई मटेरियल अगर ऊपर है, लूज कंडीशन में है या साइड में है, वो गिरने का खतरा हमेशा बना रहता है। अगर हमारा जो फ्लोर है, ग्राउंड ग्राउंड फ्लोर है, अगर हो वहाँ पे कुछ ऑयल वगैरह गिरा हो, ग्रेसी हो या पानी गिरा हो या एरिया क्लीन नहीं हो तो वहाँ पे स्लिप हजार्ड का होना बहुत चांसेस रहता है। जैसे कोई आदमी वहाँ पे जाएगा तो पैर फिसल के गिर सकता है, तो उसको थोड़ा क्लीन करना है। उसके बाद आ, कभी भी हम अगर ऊपर जा रहे हैं या नीचे आ रहे हैं, हाइट पे काम चल रहा है, तो वहाँ पे साइड पे आ, हमारा बॉडी या हमारा हाथ पैर कुछ टकराने का बहुत ज़्यादा चांसेस रहता है, उसको थोड़ा ध्यान में रखेंगे। उसके बाद यहाँ पे आग लगने का फायर हजार्ड्स, जो आग लगने का खतरा हमेशा मौजूद रहता है साइड पे, जो भी यहाँ पे unwanted मटेरियल है, स्कार्फ है, रबर है और प्लाईबोर्ड वगैरह जो भी है, उसको एक साइड में नीट एंड क्लीन स्कार्फ जो एरिया है, स्कार्फ एरिया में ही डालेंगे। इधर उधर जो भी मटेरियल है उसको सही से रखेंगे तो ये जो फायर हजार्ड्स है, आग लगने के जो खतरा है, इसका चांस बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा। और जो भी मशीनरी वगैरह हम यूज कर रहे हैं, टूल्स टेकल्स जो यूज कर रहे हैं, उसमें गार्ड होना बहुत ज़रूरी है। हम हमारा जो भी जैसे ड्रिलिंग में सॉरी अपना जो कटिंग मशीन है जिसमें हम सरिया वगैरह काटते हैं, चौकसा मशीन जिसको बोला जाता है, उसमें गार्ड वगैरह प्रॉपर हो। और अभी कोई कहाँ पे हम ग्राइंडिंग वगैरह कर रहे हैं या ऐसा जो भी रोटेटिंग पार्ट जो मशीन में हो, जो घूमने वाला मशीन हो, उसमें गार्ड लगाना बहुत ज़रूरी है। बिना गार्ड वाला जो भी मशीनरी है वो कभी भी हमको नुकसान पहुंचा सकता है। और जो हम scaffolding यूज कर रहे हैं यहाँ पे प्लांट पे, तो scaffolding सही से हो और वो अनसेफ कंडीशन में ना हो। उसके बाद देखेंगे जो excavation एरिया है, excavation सही से हो, उसमें अनसेफ कंडीशन ना हो, वो कोलैप्स होने का चांसेस ना हो, वहाँ पे काम करेंगे। और जो electrical Equipment है, कनेक्शन है, वो सही से होना चाहिए। उसके बाद जो हमारा जो गाड़ी वगैरह लोडिंग करके मटेरियल इधर उधर शिफ्ट कर रहे हैं, वो ओवरलोडेड नहीं होना चाहिए, है ना। और कोई भी गाड़ी हाई ओवर स्पीड में यहाँ पे अगर जाएगा तो वो भी, भी नुकसान पहुँचा सकता है। और जो भी कैंटिलीवर वगैरह है, अगर अनसेफ कंडीशन में है तो भी, भी वो नुकसान पहुँचेगा। और अनसेफ मोबाइल क्रेन से भी नुकसान पहुँच सकता है। तो ये जो अनसेफ स्ट्रक्चर वगैरह है, अनसेफ शाफ्ट है, एज है, ये सब जो अनसेफ कंडीशन में है, ये सभी से हमको नुकसान पहुँचने का काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहता है। जैसे कोई यहाँ कहाँ पे अगर हम काम कर रहे हैं, वहाँ पे अगर हम सही पोजीशन नहीं लेके काम करेंगे तो अभी भी वहाँ पे नुकसान पहुँच सकता है। हीट रेडिएशन की वजह से नुकसान पहुँच सकता है। तो ये काफ़ी सारा जो खतरा है ये मौजूद रहता है कंस्ट्रक्शन साइट पे। तो इन खतरों से बचने के लिए हमको कुछ सेफ्टी गाइडलाइंस प्रिकॉशन फॉलो करना चाहिए फॉलो करना चाहिए। तो ये जो खतरा है उसे हम बच सकते हैं। तो जब भी हम कोई भी कहाँ पे भी काम कर रहे हैं तो वहाँ पे जो housekeeping का ऊपर टोटल ध्यान देंगे, नीट एंड क्लीन एरिया रहना चाहिए। उसके बाद वहाँ पे जो भी गाड़ी चल रहा है उसका स्पीड लिमिट होना चाहिए। जो भी unwanted मटेरियल है उसको वहाँ से रिमूव कर देंगे। और वहाँ पे <clears throat> जो इलेक्ट्रिशियन है वो प्रॉपरली क्वालिफाइड इलेक्ट्रिशियन होना चाहिए। और वहाँ पे फायर जो आग लगने की चांसेस है तो वहाँ पे वहाँ पे फायर जो फायर एक्सटिंग्विशर है <clears throat> फायर एक्सटिंग्विशर का इंस्टॉल करेंगे। और जो भी मटेरियल हमारा हम स्टैक कर रहे हैं, जो इकट्ठा कर रहे हैं, उसको प्रॉपरली स्टैक करेंगे। और कभी भी हाइट पे काम कर रहे हैं तो वहाँ पे फुल बॉडी हार्नेस ज़रूर यूज करेंगे। सेफ्टी बेल्ट का ज़रूर इंस्टॉ पहनेंगे। उसके बाद जो ऊपर हम चढ़ रहे हैं जब वहाँ पे अगर हाई रिस्क है तो वहाँ पे सेफ्टी नेट का व्यवस्था करेंगे, सेफ्टी नेट यूज़ करेंगे। और इसमें जो भी भी एक्सकावेटेड मटेरियल है वो साइड से एक मीटर दूरी बना के उसको रखेंगे, है ना। और इसमें जो भी Equipment वगैरह यूज़ कर रहे हैं वो सही सही कंडीशन में हो और कुछ डैमेज ना हो। इलेक्ट्रिकल जो केबल वगैरह जहाँ पे कनेक्शन है, E L C B, R C C B, M C B, ये सब कनेक्टेड हो। और इसमें जो भी वर्किंग प्लेटफॉर्म हो सही कंडीशन में हो। और इसमें कोई भी ओपनिंग एरिया है उसको क्लोज करना बहुत ज़रूरी है। टूल्स टेकल सही कंडीशन में होना चाहिए। और।